journal का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है और accounts कितनी टाइप के होते हैं और accounts के बेस पर journal entries कैसे बनती हैं, ये सब हम आज के इस वीडियो में समझेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि accounts कितनी टाइप के होते हैं। तो accounts जो हैं वो बेसिकली तीन टाइप के होते हैं। सबसे पहले आता है रियल अकाउंट और उसके बाद नंबर दो पे आता है पर्सनल अकाउंट और थर्ड है नॉमिनल अकाउंट। तो सबसे पहले हम बात करते हैं रियल अकाउंट की। तो रियल accounts जो हैं वो एसेट से रिलेटेड होते हैं, जैसे कि प्लांट, स्टॉक, कैश, मशीनरी, ये सब एसेट्स की से रिलेटेड जो एंट्रीज़ हैं वो रियल accounts में की जाती हैं। और जो चीज़ हमारे पास आ रही होती है उसे हम डेबिट, और जो चीज़ हमसे जा रही है उसे रियल अकाउंट में क्रेडिट किया जाता है। इस एग्जांपल से हम समझते हैं goods purchase for cash rupees twenty thousand. Twenty thousand rupees की गुड्स परचेज की गई हैं, तो गुड्स हमने ख़रीदी हैं इसलिए गुड्स जो हैं हमारे पास आ रही हैं। तो जो चीज़ आ रही है उसे हम करेंगे डेबिट। तो गुड्स क्योंकि हमारे पास आ रही हैं तो गुड्स को हम डेबिट करेंगे और बदले में हमने ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ जो है कैश दिया है, तो कैश हमसे जा रहा है, तो जो चीज़ हमसे जा रही है उसे हम क्रेडिट करते हैं रियल अकाउंट में। तो कैश जा रहा है तो इसलिए हम कैश को क्रेडिट करेंगे। तो इस तरह जो इसकी जर्नल एंट्री बनेगी वो इस तरह होगी, purchases account debit twenty thousand and cash account credit twenty thousand. Personal accounts, personal accounts person से रिलेटेड होते हैं। पर्सन नेचुरल, आर्टिफिशियल या रिप्रेजेंटेटिव तीनों ही तरह के हो सकते हैं। नेचुरल पर्सन हम व्यक्तियों के नामों से जो अकाउंट बनते हैं उनको कहते हैं। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर मोहन्स अकाउंट, ये एक व्यक्ति के नाम से बना हुआ अकाउंट है, तो ये एक नेचुरल पर्सन अकाउंट है।
आर्टिफिशियल अकाउंट हम उन अकाउंट्स को कहते हैं जो कंपनियों के नाम से बनते हैं। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर जेपी मॉर्गन अकाउंट, ये एक कंपनी के नाम से बना हुआ अकाउंट है, ये एक आर्टिफिशियल पर्सन अकाउंट है। रिप्रेजेंटेटिव अकाउंट्स, जो अकाउंट्स किसी पर्सन या ग्रुप ऑफ पर्सन को रिप्रेजेंट करते हैं उनको हम रिप्रेजेंटेटिव अकाउंट्स कहते हैं। इसमें प्रीपेड और आउटस्टैंडिंग रेंट, वेजेस, ये सभी चीज़ें आ जाती हैं। तो जर्नल एंट्री जब हम बनाते हैं पर्सनल अकाउंट्स में, तो उस समय हम किसको डेबिट और किसको क्रेडिट करते हैं वो इस प्रकार है। जो व्यक्ति कोई चीज़ ले रहा है, लेने वाले व्यक्ति को हम डेबिट करते हैं और जो व्यक्ति कोई चीज़ दे रहा है तो देने वाले व्यक्ति को हम करते हैं क्रेडिट। तो इसको हम एक एग्जांपल से समझते हैं। तो एग्जांपल जो है वो आपके सामने है। Purchase machinery from Vipul on credit rupees thirty thousand. Vipul से मशीनरी उधार खरीदी गई है रुपीज़ थर्टी थाउजेंड की। तो मशीनरी हमारे पास आ रही है, मशीनरी रियल अकाउंट है, तो आने वाली चीज़ को डेबिट करते हैं, इसलिए मशीनरी अकाउंट जो है वो डेबिट होगा। विपुल जो है वो पर्सनल अकाउंट है, व्यक्ति का नाम से बना अकाउंट है, वो दे रहा है और देने वाले को क्रेडिट किया जाता है, इसलिए विपुल अकाउंट को हम क्रेडिट करेंगे। नॉमिनल अकाउंट्स, नॉमिनल अकाउंट्स जो हैं वो एक्सपेंसेस, लॉसेस, इनकम्स और गेन्स से रिलेटेड होते हैं। नॉमिनल अकाउंट्स में सभी खर्चे, नुकसान, फ़ायदे, इनकम्स ये सब आते हैं। इन्हीं से रिलेटेड एंट्रीज़ जो हैं वो नॉमिनल अकाउंट्स में की जाती हैं। तो नॉमिनल अकाउंट्स में जो लॉसेस या नुकसान या खर्चे होते हैं उन सभी को हम डेबिट करते हैं और जो इनकम है या गेन है, जो फ़ायदे हैं, वो सभी हम क्रेडिट करते हैं। तो इसको हम एक एग्जांपल से समझ सकते हैं। इसकी एग्जांपल है commission received rupees five thousand. Five thousand rupees हमने कमीशन रिसीव की है, तो कमीशन हमारी इनकम है, तो इसलिए हम इनकम को क्रेडिट करेंगे। कमीशन के रूप में कैश हमारे पास आया है, कैश रियल अकाउंट है, तो कैश हमारे पास आया है, इसलिए आने वाली चीज़ को डेबिट किया जाता है और कमीशन क्योंकि हमारी इनकम है तो इसलिए हम कमीशन को क्रेडिट करेंगे।